नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 23 फरवरी 2023। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। देखो, हमारा कल का जो वीडियो एक्सप्लेन पेज का वो ड्यू है, वो हम कमिंग संडे 26 ऑफ फेब को कवर कर लेंगे, ठीक है। वो एक्चुअली क्या कुछ टेक्निकल इश्यूज आ गए थे, इस वजह से वीडियो प्रॉपरली अपलोड नहीं हो पाया था, फिर वीडियो भी करप्ट हो गया था इस वजह से। और फिर बाद में वो डिसाइड किया कि हाँ, एक तो आपका एक्सप्लेन पेज कल का ट्वेंटी सेकेंड का और एक आज का जो सुबह का एडिटोरियल है ट्वेंटी थर्ड का, ये दोनों वीडियोज़ आपको संडे को मिल जाएंगे, या फिर बीच में अगर मिला टाइम तो बीच में कवर कर देंगे, ठीक है। तो बेसिकली आज के दो आर्टिकल्स हैं। एक तो रहेगा कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अंडर में क्या एक करप्ट प्रैक्टिस होती है, ठीक है, कि जैसे कोई एक इंडिविजुअल इलेक्ट होकर के चला गया और फिर पता पड़ा कि उस बंदे ने इलेक्शन में वोट मांगते टाइम पे कुछ गड़बड़ काम किया था, ठीक है, इसकी वजह से उसका डिस्क्वालिफिकेशन भी हो सकता है, तो वो करप्ट प्रैक्टिसेस क्या होती है वो समझेंगे। दूसरा हम देखेंगे कि कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को कंटेन करने के लिए यूएसए में अलग अलग एरियाज़ में अलग अलग लॉज लाए जा रहे हैं। अभी उसमें सिएटल, ठीक है, सिएटल जो सिटी है वहाँ पर न्यू नॉर्म डिक्लेयर किया गया है जिसमें कास्ट को लेकर डिस्क्रिमिनेशन को रोकने की कोशिश की जाएगी। तो ऐसे करके दो आर्टिकल से दोनों को देखते हैं। First article, what is a corrupt practice under representation of people act, और सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है वो समझेंगे। देखो बेसिकली कंटेक्स्ट क्या है वो समझ लेते हैं। केस का नाम है यहाँ पर आप देखो हर्षवर्धन वाजपेयी, ये यहाँ पर केस का नाम है ये बेसिकली देखो, हम्म हाँ, अनुग्रह नारायण सिंह वर्सेस हर्षवर्धन वाजपेयी, ठीक है। तो केस में सुनवाई ये चल रही थी कि जो अनुग्रह नारायण सिंह है, इनका ये कहना है कि जो हर्षवर्धन वाजपेयी है इन्होंने करप्ट प्रैक्टिसेस का फ़ायदा उठाया और वो चुनाव जीत गए, ठीक है। तो ये मुद्दा था, इस मुद्दे को लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट में केस पहुंचा, इलाहाबाद हाई कोर्ट के बाद में फिर सुप्रीम कोर्ट में केस पहुंच गया। सवाल यह है कि करप्ट प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि इस पर्टिकुलर केस में क्या आरोप है हर्षवर्धन वाजपेयी जी जो कि बीजेपी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो उन पर सवाल यह है कि इन्होंने इलेक्शन के टाइम पे जो अपना आप कह सकते हो फॉर्म भरा था, उस फॉर्म में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो थी वो गलत भर दी, ठीक है। तो यहाँ पर अनुग्रह नारायण सिंह जो कि फॉर्मर एमएलए हैं इलाहाबाद नॉर्थ से, उनका ये कहना है कि ये बिल्कुल करप्ट प्रैक्टिस है, लोगों को इन्फ्लुएंस करने का तरीका है कि ज़्यादा से ज़्यादा वोट उनको मिले। अब केस पहुंचने के बाद में केस में फाइनलाइज हुआ है कि भाई बात ऐसी है कि हमारे देश में हमारे देश में जब कभी भी वोट देने की बात आती है तो कभी भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को ध्यान में रख करके वोटिंग नहीं हुई है, ठीक है, कि कैंडिडेट को देख करके वोट दिया हो कि हाँ जी कितना एजुकेटेड है। हमारे यहाँ पर और बहुत सारे इश्यूज हैं जिनके ऊपर ध्यान दे करके फिर बाद में वोटिंग का एक सिलसिला चलता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को देख करके एक कोई वोटिंग डिसाइड हो, ऐसा कोई केस देखने को मिला नहीं है। तो इस केस में क्या कह दिया गया कि बोले ये एक कोई करप्ट प्रैक्टिस नहीं है। अगर फॉर्म जब फाइल किया गया था, एफिडेविट जब दायर किया गया था, तो उस एफिडेविट में अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन गलत डाल दी गई तो उसको हम करप्ट प्रैक्टिस के तौर पे नहीं कंसिडर करेंगे। और इसी बेसिस पे जो हर्षवर्धन वाजपेयी जो है बीजेपी के एम एल ए, वो बोला अपनी एम एल ए शिप को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये था मेन मुद्दा। अच्छा, ये करप्ट प्रैक्टिस की डेफिनेशन है, ये किसमें है? देखो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अंडर में सेक्शन 123 क्लॉज 2, सेक्शन 123 क्लॉज 4, इसके अंडर में ये प्रोविजंस किए हुए हैं। थोड़ा हम इस, इसको डिटेल में जानते हैं। देखो यहाँ पे करप्ट प्रैक्टिस सेक्शन 123 क्या कहता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में। देखो करप्ट प्रैक्टिस में ब्राइबरी, मान लो किसी को घूस दी गई हो, या फिर अनड्यू इन्फ्लुएंस, किसी भी तरीके से इन के इन प्रकार आप अपने वोटर्स को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करो, फॉल्स इन्फॉर्मेशन देकर के आप लोगों को अपनी वोटर वोटिंग के लिए अट्रैक्ट करना चाहो, या फिर लोगों को लालच देना चाहो, या फिर हेट्रेड जैसी जो फील है वो बढ़ाना चाहो, लोगों के बीच में दुश्मनी का एक माहौल बनाना चाहो, तो उसको आप कंसिडर करोगे करप्ट प्रैक्टिस के तौर पे। इसी सेक्शन में क्लॉज 2 है, सेक्शन 123 क्लॉज 2, इसमें क्या डिफाइन किया हुआ है? Undue influence, that means directly indirectly आप इंटरफेयर कर रहे हो लोगों के इश्यूज में और उनको अपनी तरफ वोट का मतलब वोट बैंक के तौर पे अट्रैक्ट कर रहे हो। इसके अलावा सेक्शन 123 क्लॉज 4 क्या कहता है करप्ट प्रैक्टिस में कि आप अगर इंटेंशनली कुछ ऐसे स्टेटमेंट रिलीज करते हो जिससे कि इलेक्शन के आउटकम पर कोई चेंजेस, कोई डिफरेंस इंपैक्ट डाल सके, तो वो जो इंटेंशनली किया जा रहा है और उससे इलेक्शन के रिजल्ट पे असर पड़े, तो आप उसको करप्ट प्रैक्टिस के तौर पे कंसिडर कर सकते हो। इसके अलावा कोई इलेक्टेड इंडिविजुअल है ना, उसको उसकी पोस्ट से या उसका जो इलेक्शन है उसको नलीफाई डिक्लेयर कर दिया जाएगा अगर वो इनमें से किसी भी ग्राउंड पे करप्ट प्रैक्टिस करता हुआ मिला, ठीक है। और वो करप्ट प्रैक्टिसेस क्या हो सकती हैं? मान लो कुछ कोई ऑफेंस है, उसमें वो इंडिविजुअल इन्वॉल्व है पर उसके बारे में उसने अपनी तरफ से डिस्क्लोज नहीं किया। दूसरा, अपनी इलेक्शन के टाइम पे जो पैसा खर्च हुआ है उस पैसे के बारे में डिस्क्लोज नहीं किया, उसमें गफले कर दिए हैं। या इसके अलावा गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट या फिर किसी भी वर्क में उसका इन्वॉल्वमेंट है इलेक्शन के टाइम पे, तो ये सारी चीज़ें हैं वो करप्ट करप्ट प्रैक्टिस के तौर पे कंसिडर की जाती हैं। कुल मिलाकर के चुनावी नतीजे के ऊपर अगर असर पड़ रहा है आपकी किसी भी एक्टिविटी की वजह से, जो भी कैंडिडेट्स खड़े होते हैं चुनाव में, उनमें से जीते हुए बंदे का अगर कोई भी ऐसा काम जिसकी वजह से चुनावी परिणाम पर असर पड़ा हो, तो वही करप्ट प्रैक्टिस कंसिडर की जाएगी। ऐसे में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से चुनावी परिणामों पर असर आज तक तो पड़ता हुआ देखा नहीं गया है। इसी चीज़ को ध्यान में देखते हुए और ये चीज़ कैंसिल हो गई कि जी ये करप्ट प्रैक्टिस कंसिडर नहीं होगी, ठीक है। तो ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में फाइनलाइज हो गया। आ जाओ जी आगे, 2017 का एक केस है, यहाँ पर आप देखो, वन सेकेंड इसको मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर लूँ। यस, 2017 का केस है, सेवन जजेस की बेंच के सामने, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के सामने सुनवाई चल रही थी। आ, केस का नाम है Abhiram Singh versus C D Komchen.
इसमें यह था कि किसी इंडिविजुअल ने अगर इलेक्शन के टाइम पे religion, race, caste, community, language, किसी भी इन पर्टिकुलर इन टर्म्स का यूज़ करते हुए इनको अपने स्पीचेस में इंक्लूड करते हुए वोट मांगे हैं तो उनको आप करप्ट प्रैक्टिस के अंडर कंसिडर करते हुए उस बंदे के इलेक्शन को नलीफाई कर सकते हो सेक्शन 123 क्लॉज 3 के अंडर में। ठीक है, तो ऐसे में ये बात क्लियर हो गई कि आप religion, race, caste, community, language इनके नाम पर अगर वोट मांगते हो तब तो देखो प्रॉब्लम क्रिएट होगी, बट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बोले इशू क्रिएट नहीं करती है। अब बात ये आती है कि चार, ये सात जजेस की बेंच में से चार जजेस ने तो ये बात बोल दी, पर तीन जजेस ने जो ये बात कही कि नहीं, ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है कि religion, race, caste, community, language इनके नाम पर अगर कोई वोट मांगता है तो आप उसको कैसे नलीफाई कर सकते हो उसकी कैंडिडेटशिप को। क्यों? क्योंकि कारण ये है कि अगर किसी कैंडिडेट को ये लगे, किसी इलेक्टेड लीडर को ये लगे या इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते टाइम पे उनको ये लगे कि उनके रिलीजन के लोगों के साथ में, उनकी रेस, कास्ट, कम्युनिटी के लोग या उनकी लैंग्वेज के जो लोग हैं उनके साथ में बहुत बुरा बर्ताव हो रहा है, तो वो अगर चुनावी रैलियों में अपने ही कम्युनिटी के प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करते हैं तो इस चीज़ को आप कैसे रोक सकते हो। ठीक है, बोले ये तो एक तरीके से डेमोक्रेसी में आपने एक टिपिकल जो एक होता है ना एब्स्ट्रैक्शन, that means कि एक वर्ड आपने लिख दिया कि हाँ जी रिलीजन के नाम पर अगर यहाँ पर हम वो वोट मांगेंगे या वोटों के लिए अगर आप अपील करते हो या फिर रिलीजन को लेकर के कोई स्टेटमेंट देते हो, वोटों की डिमांड नहीं, अपील करते हो कि भाई इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोगों के साथ बहुत गलत हो रहा है, तो बोला फिर तो आप हमारे देश में जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ठीक है, वो प्रॉब्लम कभी सॉर्ट आउट ही नहीं होगी। पर खैर मुद्दा चार तीन से डिसाइड हुआ। तो क्लियर क्या है कि religion, race, caste, community, language इनके नाम पर भी अगर कोई ये कहे कि हाँ जी आप मुझे वोट दो, आप मेरी कम्युनिटी, मेरी रेस, मेरी रिलीजन, मेरे कास्ट से बिलोंग करते हो, तो उसको भी करप्ट प्रैक्टिस के तौर पे कंसिडर किया गया है। तो फिलहाल तो सिचुएशन ये है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाला क्लियर आपको हो ही गया। ठीक है, आगे चलते हैं। Next article, Seattle bans caste discrimination. देखो यूएसए की सिटी, ठीक है, यूएसए की पहली सिटी बन गई है सिएटल, जहां पर कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को रोकने के लिए लोकल काउंसिल ने वोट कर दिया है। टोटल जो वोट देने वाले कैंडिडेट्स थे वो सेवन थे, उनमें से सिक्स ने तो फेवर कर दिया कि जी बिल्कुल कास्ट के बेस पे जो डिस्क्रिमिनेशन होता है उसको रोका जाए, और एक ने कहा कि बोले ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो खैर मेजोरिटी सिक्स थी, तो बात हो गई ये कि भाई कास्ट के बेसिस पे जो डिस्क्रिमिनेशन यूएसए में हो रहा है उसको रोका जाए। वैसे देखा जाए तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बड़ा इम्पैक्ट कास्ट का मतलब कास्ट तो हिंदू कम्युनिटी से रिलेटेड हो गया, तो हिंदू अमेरिकन्स हैं उन्होंने अपनी तरफ से ये कहा कि बोले ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली बात हो जाएगी। खैर मुद्दा क्या है, रेजोल्यूशन क्या है, ये जो कानून पारित हुआ है ये क्या है वो समझते हैं। इस लेजिस्लेशन में ये था कि कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन होता है कहीं पर भी तो उसको रोका जाए। जैसे कि मान लो किसी बिजनेस में किसी को हायर करना है, टेन्योर डिसाइड करना है कितने साल तक आप जॉब करोगे, प्रमोशन करना है, वर्क प्लेस कंडीशन क्या है, वेजेस क्या है, इनमें अगर आप कास्ट को प्रेफरेंस दे करके फिर काम करोगे तो वो क्या होता है, एक तरीके से कास्ट के बेस पर डिस्क्रिमिनेशन, तो इसको रोकने के लिए ये लॉ लाया गया। इसके अलावा पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात कर लो, पब्लिक रेस्ट रूम की बात कर लो, रिटेल इस्टेब्लिशमेंट की बात कर लो, वहाँ पर भी कास्ट का इम्पैक्ट ना देखने को मिले, उसको अवॉइड करने के लिए ये कहीं ना कहीं कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को रोकने के लिए ये अलाउ, ये बिल जो है या फिर ये रेजोल्यूशन वो पारित हुआ है। तो बेसिकली लेजिस्लेशन मेन क्या है कि कास्ट को एक ऐसी आइडेंटिटी के तौर पर रिकॉग्नाइज करना कि जिसके बेस पर कहीं कोई भेदभाव तो नहीं हो रहा है। इसका मतलब यूएस में जिस तरीके से race, black and white, gender, male female and other LGBTQI community, इनको लेकर के जिस तरीके से डिस्क्रिमिनेशन को रोकने के लिए पहल चलती है, उसी तरीके से कास्ट को लेकर के भी वहाँ पर पहल चल गई। ठीक है जी, तो ये एक मुद्दा आप याद रखोगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो क्या है, यूएसए की फर्स्ट सिटी जहाँ पर कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को रोकने के लिए लॉ लाया गया वो है सिएटल सिटी, पहली चीज़। दूसरा, क्या ये पहली बार है यूएस में? जी। इसके अलावा 2019 दिसंबर में भी ब्रेंडिस यूनिवर्सिटी जो कि बॉस्टन के पास में लोकेटेड है, वहाँ पर भी यूएसए के कॉलेजेस में ये कह दिया था कि भाई अब आप जो है वो कास्ट के बेसिस पे नॉन डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज क्रिएट करोगे, जिससे कि कास्ट के बेस पे जो डिस्क्रिमिनेशन होता है वो डिस्क्रिमिनेशन ना हो, क्योंकि हिंदू कम्युनिटी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन में रहती है यूएसए में, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ यहाँ पे इम्प्लीमेंट की गई है। अब ऑब्जेक्शन ये आ रहा है, बाकी जो वहाँ पर ऑब्जेक्शन जो आ रहा है वो ये कि टेंशन है वो राइज होंगे नो डाउट, ठीक है, कि जहाँ पर ये कहा जा रहा है कि भाई आप इक्वालिटी को प्रमोट करना चाह रहे हो तो फिर बाद में एक कास्ट के नाम पे जो इनइक्वालिटीज है उनको आप क्यों प्रोनाउंशिएट कर रहे हो, क्यों ज़्यादा एम्फेसाइज कर रहे हो उसको, ठीक है, ये तो एक कल्चरल वॉर शुरू हो जाएगा, ठीक है, जो कोई भी नहीं जीत पाता है, ठीक है, एंटी हिंदू डिस्क्रिमिनेशन का बिहेवियर देखने को मिलेगा हिंदू कम्युनिटी में, फिर ये कास्ट का मुद्दा लेकर के फिर और ये प्रॉब्लम क्रिएट की जाएगी। वैसे ही बहुत सारे चैलेंजेस ऑलरेडी हिंदू कम्युनिटी को वहाँ पर देखने को मिलते हैं। ये सारी चीज़ें बताई जा रही है, मोटा मोटा जो था मेन हमने देख लिया। तो ये दो ही चीज़ें थी इस वीडियो में, तो थैंक यू वेरी मच।